नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो से हम कवर करेंगे दिल्ली सल्तनत की सीरीज, जहां हम जानेंगे मुख्य पांच वंशों के बारे में। जहां हम पहला वंश जानेंगे गुलाम वंश, जिसका शासनकाल बारह सौ छह से तेरह सौ नब्बे ईस्वी के बीच रहा। उसके बाद जानेंगे खिलजी वंश, जो कि बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस ईस्वी तक इसका शासन रहा। उसके बाद आता है तुगलक वंश, जो कि तेरह सौ बीस से चौदह सौ चौदह तक शासन करता है। फिर आता है सैयद वंश, जो कि चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन तक शासन करता है।
अंत में आता है लोधी वंश, जो कि चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस तक शासन करता है।
पांच वंश होते हैं। इसके बाद आता है मुगल काल, जो कि दो सौ वर्षों तक भारत में शासन करता है। तो दोस्तों यहां पर आज हम जानेंगे गुलाम वंश के बारे में। तो गुलाम वंश के मुख्य जो शासक थे वो थे कुतुबद्दीन ऐबक, शमसुद्दीन इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान और गयासुद्दीन बलबन। ठीक है, यह मुख्य चार शासक थे। वैसे चार्ट देख लेंगे क्योंकि शासक तो बहुत हुए हैं, पर इनके बारे में ही पेपरों में ज्यादातर पूछा जाता है, जो कि हम जानेंगे। तो पहले जानेंगे हम एक चार्ट के बारे में और उसके बाद आज का हमारा टॉपिक रहेगा कुतुबद्दीन ऐबक, और कल की वीडियो में हम इन तीनों के बारे में बना लेंगे। ठीक है दोस्तों, तो पहले चार्ट को समझते हैं, यानी कि गुलाम वंश में कौन कौन से शासक कब कब आए थे। ठीक है दोस्तों दोस्तों तो गुलाम वंश के सभी शासकों के बारे में इस चार्ट के माध्यम से जानें तो प्रथम शासक जिसने गुलाम वंश की स्थापना की थी वो था कुतुबद्दीन ऐबक, जिसने बारह सौ छह से बारह सौ दस तक शासन किया, चार वर्षों तक। इसके बाद इसका बेटा आराम शाह आता है, जो आठ महीने के लिए शासक बनता है, जिसके बाद इल्तुतमिश से हरा देता है और वो शासन में आता है। तो तीसरा शासक होता है इल्तुतमिश, जो कि बारह सौ दस से बारह सौ छत्तीस तक शासन में आता है। उसके बाद आता है रुकुद्दीन फिरोज शाह, जो कि बारह सौ छत्तीस में शासन में आता है और बारह सौ छत्तीस में रजिया सुल्तान को शासन में लाया जाता है, जिस कारण इसे हटा दिया जाता है। तो रजिया सुल्तान प्रथम महिला मुस्लिम शासिका थी, जो कि बारह सौ छत्तीस से बारह सौ चालीस तक शासन करती है। और उसके बाद आता है मुइजुद्दीन बहराम शाह। ठीक है, मुइजुद्दीन बहराम शाह आता है, जो कि बारह सौ चालीस से बारह सौ बयालीस तक दो वर्षों तक शासन करता है। फिर अलाउद्दीन मसूद शाह आता है, जो कि बारह सौ बयालीस से बारह सौ छियालीस तक शासन करता है। फिर आता है नासिरुद्दीन मोहम्मद। ठीक है, नसीरुद्दीन मोहम्मद आता है जो कि बारह सौ छियालीस से बारह सौ पैंसठ तक शासन करता है। फिर आता है गयासुद्दीन बलबन, ये भी most important रहने वाला है, तो यह बारह सौ पैंसठ से बारह सौ सतासी तक शासन करता है। और इस गुलाम वंश का जो अंतिम शासक होता है वो होता है शमसुद्दीन क्यूमर्स। ठीक है, शमसुद्दीन क्यूमर्स होता है, जो कि बारह सौ सतासी से बारह सौ नब्बे तक शासन करता है। तो यह चार्ट हो गया जहां हमने सभी शासकों के बारे में जान लिया, पर इसके most important जो कैरेक्टर है वो कुतुबद्दीन ऐबक हो गया, उसके बाद रजिया सुल्तान आती है, उसके बाद कौन आता है तो उसके बाद ठीक है इल्तुतमिश आता है, उसके बाद रजिया सुल्तान, उसके बाद गयासुद्दीन बलबन। ठीक है, चारों पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बाकी अगर आपके पेपर में पूछा जाता है कि कौन कौन से शासक थे और नाम आता है कि इनमें से कौन गुलाम वंश का शासक था, इनका नाम आता है, तो इन्हें एक बार देख लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कुतुबद्दीन ऐबक के बारे में।
तो कुतुबद्दीन ऐबक की बात करें तो इसका जो जन्म होता है वो ग्यारह सौ पचास में लाहौर में होता है। वहीं इसकी मृत्यु होती है बारह सौ दस में लाहौर में। ठीक है दोस्तों, इसका जन्म भी लाहौर में होता है और मृत्यु भी लाहौर में होती है। वहीं राज्याभिषेक भी इसका लाहौर में होता है बारह सौ छह में और शासनकाल इसका रहता है बारह सौ छह से बारह सौ दस तक, चार वर्षों का, जैसा कि मैं ऊपर बता चुका हूं। तो इसका जन्म होता है लाहौर में, मृत्यु होती है लाहौर में। ग्यारह सौ पचास में जन्म होता है, बारह सौ दस में मृत्यु होती है, बारह सौ छह में इसका राज्याभिषेक होता है और इसका शासनकाल बारह सौ छह से बारह सौ दस तक रहता है, चार वर्षों का। वहीं इसकी राजधानी कहाँ होती है तो वो भी लाहौर ही होती है। ठीक है दोस्तों, जो इसका पूरा कार्यकाल रहा है वो लाहौर के इर्द गिर्द ही रहा है। ठीक है दोस्तों, तो इसके बारे में और आगे जानते हैं। तो क्या कहता है इसका इतिहास। तो कुतुबद्दीन ऐबक का इतिहास जाने तो कुतुबद्दीन ऐबक गुलाम वंश और दिल्ली सल्तनत का संस्थापक था। उसने बारह सौ छह में दिल्ली सल्तनत और गुलाम वंश की स्थापना की थी। वहीं यह मोहम्मद गौरी का गुलाम था। ठीक है दोस्तों, पहले इसके माता पिता ने इसे काजी को भेज दिया था, पर काजी की जब मृत्यु होती है तो उसके बाद जो इसके भाई होते हैं तो वो इसे मोहम्मद गौरी को भेज देते हैं। पर मोहम्मद गौरी इसका युद्ध कौशल देखता है, ठीक है, अपने साथ था तो गुलाम, बट इसे युद्ध में ले जाता है और युद्ध कौशल और इसकी रणनीति को देखता है। तो जिस कारण जो मोहम्मद गौरी था वो भारत में जीते हुए अपने सभी क्षेत्रों को कुतुबद्दीन ऐबक को सौंप देता है और खुद गजनी चला जाता है। ठीक है दोस्तों, तो जिस कारण यह गुलाम शासक था और इसी कारण इस वंश का नाम गुलाम वंश भी पड़ा है। ठीक है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कुतुबद्दीन ऐबक की उपाधि और उसके दरबारी विद्वानों के बारे में। तो कुतुबद्दीन ऐबक को जो उपाधि मिली थी वो मिली थी कुरान ख्वा। ठीक है दोस्तों, कुरान ख्वा की उपाधि मिली थी क्योंकि इससे जो कुरान के सभी आयतों का संपूर्ण ज्ञान था। ठीक है दोस्तों, तो कुरान की सभी आयतों का इसे संपूर्ण ज्ञान था, तो जिस कारण से कुरान ख्वा की उपाधि मिली थी। वहीं इसके अलावा इसे लाख बख्श की उपाधि भी मिली थी क्योंकि यह बहुत बड़े पैमाने पर दान करता था, जिस कारण से लाख बख्श की उपाधि भी मिली थी। वहीं इसके दरबार के जो दरबारी विद्वान थे तो वो कौन थे, तो वो हसन निजामी और फक्र ए मुदव्विद थे। ठीक है दोस्तों, यह इसके दरबार के विद्वान थे दो, जिनका नाम था हसन निजामी और फक्र ए मुदव्विद। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूं कि आपको यहां तक समझ आ गया होगा। तो समझ आया तो लाइक शेयर जरूर से करें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। बात करें तो कुतुबद्दीन ऐबक के निर्माण कार्यों को जानते हैं। तो कुतुबद्दीन ऐबक का जो फेमस निर्माण कार्य है वो है कुतुब मीनार। ठीक है दोस्तों, कुतुब मीनार कुतुबद्दीन ऐबक द्वारा बनाया गया था, परंतु इसको पूरा करने में तीन लोगों का सपोर्ट रहा है। जहां कुतुबद्दीन ऐबक ने इसे स्टार्ट किया था, वहीं इल्तुतमिश ने इसे पूरा किया था और उसके बाद इस पर आकाशीय बिजली गिर गई थी, जिस कारण यह थोड़ा सा क्षतिग्रस्त हो गया था, जिस कारण फिरोज शाह ने इसका फिर से पुनः निर्माण किया। तो अगर बात करें कि कुतुब मीनार किसकी याद पर बनाया गया, तो सूफी संत ख्वाजा कुतुबद्दीन बख्तियार काकी के याद पर बनाया गया है। वहीं इसका निर्माण बारह सौ ईस्वी में स्टार्ट हुआ, वहीं बारह सौ इकतीस ईस्वी में पूरा हुआ और इसके बाद यह क्षतिग्रस्त हो गया था, जिसे फिरोज शाह तुगलक ने तेरह सौ अड़सठ में फिर से पुनः सही ठीक कराया गया। ठीक है, तो दोस्तों पुनः निर्माण कराया गया। तो जो स्टार्टिंग की थी वो की थी इसकी कुतुबद्दीन ऐबक ने, खत्म किसने किया तो इल्तुतमिश ने खत्म किया। वहीं क्षतिग्रस्त होने के बाद इसे पूर्ण किसने किया तो फिरोज शाह ने इसे पूर्ण किया। वहीं यह किसकी याद में बनाया गया तो ख्वाजा कुतुबद्दीन बख्तियार काकी की याद पर यह बनाया गया है। वहीं बारह सौ ईस्वी में इसका इस निर्माण कार्य स्टार्ट हुआ, बारह सौ इकतीस में पूर्ण किया गया और इसके अलावा तेरह सौ अड़सठ में फिर से इसका पुनः निर्माण किया गया क्षतिग्रस्त होने के बाद। तो यह होता है कुतुब मीनार के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट। बात करें कि उसके अन्य निर्माण क्या थे तो कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण भी कुतुबद्दीन ऐबक ने कराया था, जो कि ग्यारह सौ बयानबे ईस्वी में दिल्ली में करवाया। और इसके अलावा अढ़ाई दिन का झोपड़ा भी कुतुबद्दीन ऐबक ने मोहम्मद गौरी के कहने पर बनाया था, जिसे साठ घंटे में बनाया गया। वहीं यह ग्यारह सौ बावन ईस्वी में राजस्थान में बनवाया गया। ठीक है दोस्तों, वैसे यह एक मस्जिद थी जिसे किसने बनवाने का आदेश दिया था तो मोहम्मद गौरी ने आदेश दिया था। वहीं यह कुतुबद्दीन ऐबक ने बनवाया ग्यारह सौ बयानबे ईस्वी में राजस्थान में। ठीक है दोस्तों, तो यह थे कुतुबद्दीन ऐबक के निर्माण कार्य। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब कुतुबद्दीन ऐबक के सारी चीजें हमने कवर कर ली, अब जान लेते हैं उसकी मृत्यु की। तो मैंने पहले ही बता दिया कि बारह सौ दस में लाहौर में चौगान का खेल, यानी कि जिसे आजकल पोलो कहा जाता है, तो पोलो का खेल खेलते समय घोड़े से गिरने के बाद कुतुबद्दीन ऐबक की मृत्यु हो जाती है। वहीं उसके बाद उसका बेटा आराम शाह आठ महीनों के लिए गुलाम वंश का नया शासक बनता है, परंतु बारह सौ ग्यारह में इल्तुतमिश द्वारा उसे गद्दी से हटाकर खुद शासनकाल में बैठा जाता है। ठीक है दोस्तों, तो पोलो खेलते यानी कि चौगान का खेल खेलते हुए कुतुबद्दीन ऐबक की बारह सौ दस में मृत्यु हो जाती है लाहौर में। और इसके बाद उसका बेटा आराम शाह आठ महीने के लिए गुलाम वंश का शासक बनता है, परंतु वो बहुत ही निकम्मा शासक होता है, तो जिस कारण इल्तुतमिश उसे बारह सौ ग्यारह ईस्वी में गद्दी से हटाकर खुद शासन करने चले जाता है। तो दोस्तों यह था आज का गुलाम वंश। और उसके बाद हमने पहले जाना कि कितने वंश आए थे दिल्ली सल्तनत में और गुलाम वंश के बारे में जाना, और गुलाम वंश के मुख्य शासक यानी कि गुलाम वंश के फाउंडर और दिल्ली सल्तनत के संस्थापक कुतुबद्दीन ऐबक के बारे में जाना। और कल की वीडियो हमारी रहेगी रजिया सुल्तान और इल्तुतमिश और उसके अलावा बलबन के बीच। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और समझ भी आई होगी। अगर पसंद समझ दोनों आई तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर से करना। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में एक नए टॉपिक को लेकर। तब तक प्यार बनाए रखें, खुश रहें, खुशियां बांटते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।